हर्याना के नू में हिंसा के बाद पुलिस का एक्शन जारी है आरोपियों की धर पकट के लिए हर्याना स्टीएफ लगातार का रवाई कर रगी है हिंसा का असली सच जने के लिए हिंसा मेलेब तारोपियों को गिरफतार कर उनसे पूछताच की जारी है हरियाना पुलिस की ओर से दर्ज की गई FIR के मुताबिक उपद्रवियों ने पुलिस को टार्गेट करके हिंसा की जाहिर है पूरी साज़िश और सुनियोज तरीके से हिंसा को अंजाम दिया गया हालांकि हिंसा को लेकर पाकिस्तानी कनेक्शन भी सामने आ चुका है और कुलिस यूट्यूबर एहमान मेवाती के खिलाफ जाच भी कर रखी है नू जिले में अब तक 147 लोगों को गिरफतार किया चुका है जबकि जिले में अब तक 56 FIR दर्ज हुई है पड़ोसी राजे राजसान के भरतपूर अलवर से 8 आरोपियों को गिरफतार किया गया पूरे प्रदेश की अगर बात करें तो 216 से ज़ादा लोगों की गिरफतारी हुई है सो से ज़ादा FIR पूरे प्रदेश में दर्स की गई है पुलिस की तरफ से हर्याणा स्टेफ की टीम लगातार जाच परताल तेज कर रही है बुल्डोजर आक्षिन जो चल रहा था उस पर कल पंज़ाब हर्याणा हाई कोट ने रोक लगा थी पर एक शक्स की पहशान हुई है यहाँ पर स्टेफ पहुंची है यहाँ पर पहुंच गया है आइडेंटिफाई किया गया है यहाँ से नू केस में यहाँ पर जो है लेकर आई स्टेफ और बड़ी काम्याबी स्टेफ मान रही है यहाँ पर देखिए हमारे स्टेफ की सुधीर यहाँ पर दिखा रहे है कि स्टेफ यहाँ पर तलाश कर रही थी और S.T.F. जो है हर्याना S.T.F. वो यहाँ पर लेकर एक शक्स को लेके जारी है जो कि यहां पर ग्रफतार कि एक S.T.F. को बड़ी काम्याबी मिली है क्या यह लगतार यह ओपरेशन चल ला थे S.T.F. का देखिए S.T.F. के दो जवान है वो यहां पर है यहां पर लगतार उपरेशन चल ला है S.T.F. का और एक काम्याबी मानी जा रही है क्योंकि टेक्निकल सल्विलांज के बेस पर जो है वो यहां पर चल रही थी और यहां से जो S.T.F. है वो इस वक्त लेके जा रही है यहां पर देखे S.T.F. S.T.F. लेके जा रही है यहां से एक शक्स की पहचान हुई है यहां से एक उपरेशन चल ला था पिछले एक गंटे से उपरेशन चल ला था और यहां से जो S.T.F. की टीम है वो यहां से एक शक्स को यहां से हिरासत में लेके गई है यहां से एक जो सस्पेक्ट है उसको यहां से पकड़ा गिया है अपने सोगी कामरेमेन सुधीर के साथ मैं जाविद उसाइं इंडिया नीज नू 31 जुलाई को नू में उइंसा को आज तकरीवन आठ दिन बीच चुके है और ऐसे में आज भी अगर बात करें तो यह इलाके सुनसान नदर आते हैं क्योंकि लगातार अगर बात करें हाला कि कर्फ्यू चल रहा है दिन में जरूर डिल दी जाती है लेकिन उसके बावजूद स तरीके से आज आठ दिन हो चुके हैं सोमवार को ही पिछले सोमवार के अगर बात करें तो यह पुरी घटना होई थी उससे पहले अगर बात करें तो तमाम जो लोग यहां पर मौजूद है आप कुछ बताएंगे गाउं में लगबक कितनी आबादी है और फिलहाल क्या कार इसे रहते हैं जी जो हर कास्ट में रहते हैं हर जगा इस तरह लेकिन च्या करना भी वी गाउं की सड़के खाली लोग नहीं है गाउं में जगडा हुया है हाला कि हमारे गाओं ऐसे कोई जगडे की सुर्कियों में कभी भी नहीं आया है फिर भी परोस में हुया है तो डर तो सबी है बाकी मुसल्मानों को तो ज़्यादा है यहां कोई ऐसे नाजाईज उसमें फस जाई इसलिए गाओं में थुड़ा अलग है हाग जोगी बात करें तो 156 गिरफतारियां हुई है लेकिन ऐसे में एक बड़ा आकड़ा यह भी है जिसमें काफी लोगों को हिरासत में लेकर के पूछताज कि जा रही है हालाइं यह है कि पूरा इलाखा जो है जा drives सब करने जराता है अपको तो कितने उम्र हो गई हो गह की औरकिया टो है यह प्रिश error कुछ नजर आरा है काश्तर है लेकिन आज जो भी हुआ चाहे किसी ने भी किराव आपके शेतरा रहा है फोई नाजाई आपको सब्सक्राइब करें मं दोश्तो यहां के युवा हैं वो अपने घरों को चोड़ करके फरार है कि कहने कि अधे पकड़ में के चल रहे हैं पटोस्तो bother Pak लिए ज्यूंतों इस आज पास खी कि बाबादी की बात करे हजारों में हैं लेकिना डाओं में सडके जो हैं वो सुनसान नजर आती हैं यह तमाम हालात इसी तरीके के कि सडकों पर लोग निकलने से भी कुरेज यहां पर करते हुए नजर आ रहे हैं नुहू से तीपक शर्मा इंडिया नियूग